बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ आलू पालक की बहुत आसान सी टिफ़िन बॉक्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। सबसे पहले कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल को गर्म कर लेंगे। इसमें मैंने एक टीस्पून ज़ीरा ऐड कर लिया है। ज़ीरा ऐड करने के बाद एक मीडियम साइज़ की प्याज को पतला पतला कट करके ऐड कर लिया है। प्याज को जितना हो सके उतना ज़्यादा पतला काटना है, क्योंकि फ्राई बहुत जल्दी हो जाएगी और जो है सब्ज़ी में भी अच्छे से मिल जाएगी। तो देख सकते हैं आप, प्याज को हम इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से बस चला रहे हैं ताकि हर तरफ ऑयल लग जाए और प्याज जो है वो अच्छे से हर तरफ फ्राई हो जाए। अब मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर दिया है। नमक ऐड करने से प्याज का पानी जल्दी से छूटेगा और प्याज जो है वो जल्दी फ्राई हो जाएगी। तो तीन से चार मिनट में प्याज जो है हमारी अच्छे से बिल्कुल फ्राई हो जाएगी। तो अब मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च, जिसको मैंने दो तीन टुकड़ों में कट कर लिया है, वो ऐड कर देंगे। हरी मिर्च डालने से फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छे से बढ़ जाता है और हरी मिर्च का फ्लेवर जो है बहुत अच्छे से निकल के आता है। बहुत बेसिक सी सब्ज़ी बनने वाली है, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बच्चों को, बड़ों को सबको पसंद आती है। तो देख सकते हैं आप, अच्छे से हरी मिर्च भी जो है वो इसमें फ्राई हो रही है। प्याज भी हमारी हल्की हल्की फ्राई हो गई है। बस हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इतना ही फ्राई करना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक मीडियम साइज़ का टमाटर। टमाटर को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और पूरी तरीके से गल जाए। तो अभी आप देख सकते हैं फुल फ्लेम पर हम इसको अच्छे से भून रहे हैं। टमाटर जो है वो हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे। अब मैं इसी में दो आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके मैंने इसमें ऐड कर लिया है। तो आलू को भी इसमें डालने के बाद अच्छे से भूनेंगे ताकि तेल में जो है आलू वो थोड़े हल्के फुल्के फ्राई हो जाए। तो दो तीन मिनट तक बस हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि तेल में आलू, प्याज, टमाटर सब अच्छे से मिक्स होके फ्राई हो जाए। तो दो मिनट हो चुके हैं आलू डाल के भी। अब मैं इसमें बारीक कटी हुई पालक ऐड कर दूंगी और पालक डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे हम इसको और पाँच मिनट के लिए रख देंगे बिल्कुल लो गैस पे। तो देख सकते हैं आप, पाँच मिनट हो चुके हैं और इसमें बहुत सारा पानी जो है वो पालक का रिलीज़ हुआ है। और अभी हम इसमें चेक करेंगे कि हमारे आलू जो है वो गले हैं या नहीं, क्योंकि हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करी, करे थे, इसलिए आलू जो है वो पाँच मिनट में ही गल गए हैं। तो अभी ये जितना भी ज़्यादा पानी आपको दिख रहा है, फुल फ्लेम पर हम इसको ड्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से चलाते हुए हमें पानी को जो है वो ड्राई कर लेना है। ज़्यादा ताकत से हमें चम्मच को नहीं चलाना है, वरना आलू जो है वो टूट जाएंगे।
तो इस तरीके से हल्के हाथों से चलाते हुए पाँच मिनट या सात मिनट में हमारा जो पालक का पानी पूरा है वो ड्राई हो जाएगा। तो देख सकते हैं आप, काफ़ी हद तक पानी जो है वो ड्राई हो चुका है। अगर आप चाहें तो इससे भी ज़्यादा इसको सुखा सकते हैं, लेकिन मैं इतना बस ड्राई करके छोड़ दूँगी। और ये हमारी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस aloo palak ki sabji बनकर रेडी हो चुकी है। बिल्कुल पाँच या दस मिनट में बनने वाली रेसिपी है। जल्दी से ट्राई कीजिए और रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिए।